जेहें प्यारे साथ्यों वेलकम टो भारत्वर्स क्लासेश तो आज हम लोग करेंगे कच्छा छे जी सीयार्टी विक्यान पार्ट तीन के प्रस्ण उत्र पार्ट तीन का नाम है वायूम जीवन के लिए आवे सेक्ट तो पहला प्रस्ण कहता है कि इन में से इस सही सब्द का अच्ययन गर्जिक तस्थानों की पूर्टी कीजे हमें यहां पर दे रखाए कुछ सब्द और यहां पर कुछ वयक दे रखें हैं इसमें हमें खाली सब्द के जगा में उचीत सब्द भरना है पहला है कि प्रीत्वी के चारों ओर की वायू की परत्द कहलाती है तो यहां पेखाली इस्तान पे हम लोग को भरना है वायू मंडल क्या भरेंगे वायू मंडल पहला पर भराएगा वायू मंडल दूसरा है कि सभी जन्तु स्वाशन में वायू से लेते हैं तो सभी जन्तु स्वाशन में वायू से कार्बन डायोक्साइड लेते हैं सेकेंड आ जाएगा जलने में कौन सी गेस सहयक होती है तो जलने में ऑक्सीजन गेस सहयक होती है थाट नमर पर भरोगे गतिसिल वायो को कहते हैं कर लेना है चलिए ब्रसंग क्या दो को दिखते हैं तो प्रसंग क्या दो में हमें मिलान करना है यहाँ पर दे रखा है खंड का और खंड का इन दोनों को मिलान करना है तो चली हम यहाँ से मिलान कर लेते हैं इसे पहला है हवा तो हवा क्या होती है गती सिल वायू को हवा कहते हैं कहा का मिलान करोगे Oxygen, तो Oxygen अभी मैंने बताया कि जलने में सहयक होती है Nitrogen, जलने में सहयक नहीं है चौथा दरेका वायू, तो वायू परदर्सी है वायू को आप लोग देख नहीं सकते हो सिर्फ महसूस करते हो कि हवा चर रही है तो आपको ठंडी लगेगी या फिर आपके बाल उड़ेंगे ऐसा कुछ हो सकता है तो आप पता करोगे कि वायू है ठीक है और किसी भी खाली इस्थान पर वायू मर्जूद होती है प्रीथवी पर जहां भी आप एक बोतल भी लो तो उसमें भी वायू पस्तित होती है यह प्रस्न भी आएगा कि एक खा करके सामने गलत का चीन में लगा है पहला है वायू जालवास्प फरें धोल्कन का मिश्रन है तो यह बात बिलकुल सही है कि वायू क्या जलवास्प फरेंवं धोलकन का-त्युद का मिश्रन है डींस रहे मिकी में व Dale वृ उपस्तित नहीं होती है तो यहां पर देर कह नहीं और जहां भी आजन नहीं होती है, तो यह तो गलत है, चूंकि मिती में वायू पस्तित होती हैं और यहां पियर रखन नहीं तो यह हम लोग गलत कर देंखे, दूसरा है कि जोलन में carbon dioxide सहएक होती है नहीं जोलन में तो oxygen सहएक होती है तो तीसरा भी गलत हो जाएगा चौता है कि वायू हवाई जहाज उड़ाने में सहयक है तो यह बात बिल्कुश है कि वायू हवाई जहाज उड़ाने में सहयक है पवन चक्की घुमने में सहयक है पैराशूट उड़ाने में सहयक है वायू को हम देख सकते हैं जी नहीं वायू को तो हम लोग नहीं देख सकते हैं क्योंकि वायू पारदर्सी होती है तीक है अब चलते हैं प्रसंक्या 3 में तो प्रसंक्या 3 तो हो गया प्रसंक्या 4 में हमें कुछ प्रसंदे रखे और उसके उत्तर हमें बताना है पहला एकी जल में मीटी डालने पर वायू के बुलबुले बाहर क्यों आते हैं ठीक है क्या है वायू के संगठक क्या है पहला प्रस्न है कि वायू के संगठक क्या है इसमें लिखेंगे हम लोग कि वायू और नाइट्रोजन अक्सीजन कार्बन डैक्षाइड जलवास्प दूलकन आदी गैशो का मिसरन है पांचमा प्रस्ने वायू मंदल किसे कहते हैं इसमें उन्हों लिखेंगे वायू जो हमारे चारो और उपस्तित हैं उसे ही वायू मंदल कहते हैं वायू के जो परत हमारे चारो और उपस्तित हमें चारो और से घेरे हुए हैं उससे ही वायू मंदल कहते हैं उसमें सबसे अधिक परतिसत किसका है उससे सबसे अधिक परतिसत नाइट्रोजन का है फिर आगे आता है ऑक्सीजन फिर और गेसे आती है सबसे कम परतिसत कुछ है यहां पर तो कार्बंडाइक्टीट का होता है जी रोपॉंट जीरो फवॉर परसेंट लगभग होता है चलिए प्रशन के अच्छे को देखते हैं प्रशन के अच्छे है कि वाईू मंडल में कौन सी गेश स्वसन के लिए आविश्यक है सांस लेने के लिए कौन सी गेस आविशक है तो यहाँ पर स्वाशन के लिए कौन सी गेस आविशक है आक्सीजन तो यहाँ लिखेंगे वायू में श्वाशन के लिए आक्सीजन गेस आविशक है अब प्रसंग के साथ कहता है कि जल में मिट्टी डालने पर वायू के बुलबुले बाहर क्यों आते हैं इसमें हम लोग लिखेंगे कि मिट्टी छोटे छोटे कनोशे मिलकर बनी होती है और उन कनों के बीच जो खाली स्थान रहता है उनमें वायू भरी रहती है अता जब जल इन छिद्रों में परवेश करता है तो वहां की वायू बुलबुले के रूप में बहार आती है चुकि आप देखोगे कि जो जीव जनतु मिट्टी में रहते हैं वे कहां से सांस लेते होंगे तो मिट्टी में भी वायू उपस्तित है जो इसके कन होते हैं उसमें वायू उपस्तित होती है जब इसमें पानी डालते हो तो यह जो पानी इस कनों में प्रिश करता है और यहां की वायू बुलबुले के रूप में बाहर आ जाती है प्रसंक्या 8 कहता है कि वायू में कौन स अपर्टित होती है तो मैंने अभी बताएं कि वायों में इधरी कि नाइट्रोजन गेस उपच्टित होती है जो कि लगब Constand 79 पर 90 होती हो न厭्मा है कि वाद्य यंत्रों में वाय की महत्पुर्ण भूमिका होती है अप कैसे परमानित कर सकते हैं इसमें हम लोग लिखेंगे कि जो वाद्य यंत्रों में वायू की महत्पुन भुमिका होती है क्योंकि बासूरी सहनाई इत्यादी वायू सही बना बताएं जाते हैं जैसे कि बासूरी बजाओगे तो मुश्य फुक मारके बजाओगे बासूरी भी बजाओगे सहनाई भी बजाओग तो मुश्य फुक मारके विजाओगे यानि उसके सूर्द देने के लिए हमें वायू के अलसकता होती है और यहां पर दे रखाए कि वादी अंत्र तो वादी अंत्रों में वायू के महत्पुन भूमिका हो गई है प्रासंख्या 10 है कि आपको कैसे पता चलता है कि वायू में जलवास्प उपस्तित होता है या पता करने के लिए हम निम्न क्रिया क्लाप कर सकते हैं का पानी का अत्यदिक गर्म होने पर उसका गायव हो जाना जब आप एक बीकर या फिर एक कटोरे में पानी को गर्म करोगे और अधिक गर्म करते जाओगा एक समय के बाद देखोगे तो कि वह उससे कुछ निकल रहा है उसे ही भाफ कहते हैं और यह कुछ समय बाद पानीं गायव हो जाएगा तो आकर वह पानीं गया कहां वो जलवास्प बनके उड़ गया ठीक है है इसलिए वायो में जलवास्प भी मौजिद होती है दूसरा क्रिया कि आप हम लोग कर सकत होता है ऐसा क्यों होता है क्योंकि जलवास्प के कारण प्रसंख्या 11 तो प्रसंख्या 11 कहता है ऐसे क्रिया कलापों की सूची बनाई यह जो वायो की उपस्थिति के कारण संभव है इसमें हम लोग लिखेंगे निमने क्रिया कलापों में वायो की आवश्रक्ता होती है पह दूसरा है कि आग के जनने में सहायक और आग जनने में कौन सी कर सायक है आग जलने में अक्सीजन गेशायक और आग में ही आपस्थरुछ घंप है जो पर्वन् सहक्की गोमती है उसे घूमाने में यह फिर आपको फुर के उना में फीरकि मिलता है इसे करके बना हुआ राता है जब उसे आप ऐसे कलाना होगे तो कैसे एघ हंब किग == और या घुमेगी तो इसे घुमने में भी सहायक वायू ही करती है जोता है कि बादल को एक जगा से दूसरी जगा ले जाने में सहायक अब इससे फायदा क्या होता है कि बादल एक जगा से दूसरी जगा जाएंगे देखिए यदि बादल एक जगा से दूसरी जगा नहीं जा अब बादल को यहां से ले करके इस अस्थान तक जाने के लिए वायू किया हो सकता होती है अगर ऐसा संभव ने होगा तो यह सारा फिर पानी समुद्र में यहीं पिगर जाएगा चुकि बादल को हवा उड़ा के लिए जाती है तब ही तो इसा संभव हो पाता है प्रस इसमे यहां पर नाओ के उड़ाने नहीं होगा यहां पर नाओ को खेने में सहायक लिख दोगे और पेराफुट आदी के उड़ाने में सहायक यह अपने यहां से काट दो यहां से सात्मा लिख दोगे कि नाओ को खेने में सहायक क्या लिखेंगे नाओ को खेने में सहायक यह जुनकि फाली नहीं है तो मैंने बताया अभी कि वायो हर जगा मुवझूद होती है क्योंकि खाली कहा जाने वाला गिलास खाली नहीं होता है कि इसके अंदर भायो भरी होती है अब हम प्ता कैसे करेंगे कि गलास में वायो माल लीजे यह एक गिलास आप लोग लिए हो और इस गिलास को आप लोग उल्टा करके एक पानी से भरे टब में इसे डुबाओगे तो आप देखोगे कि गिलास को अंदर धेखेलना मुश्किल होता है और आप जब पूरा बल लगा के उसे ठेलोगे तो इसके साथ साथ से ब भूल भूले बाहर निकल गए जो वायू निकल गई तब अंदर चला जाएगा प्रसंगे तेरा है कि मुह से सांस लेना क्यों हा निकारक है इसमें लिखोंगे कि जब हम नाक से सांस लेते हैं तो हमारे नाक में छोटे-छोटे बाल होते हैं जो धूल कनो को च्छान कर दूल कन इत्यादी जो भी कच्ड़ा होगा बाहर में उसे सब छांक लेगा और फिर अंदर में शुद्ध हवा को भेजेगा जबकि मुह में तो ऐसा कोई बाल होता ही नहीं है तो सिर्फ जितना भी कच्ड़ा होगा दूल कन होंगे सारे हमारे मुह में जाएंगे इसलिए अब कभी कभी देखो कि जब आंधी तुफाना आती हैं और आप मुह खोल के सांस लेते हैं तो आपके मुह में कुछ धूल कन जैसा लगता है कि जैसे कुछ कंड चला गया है तो वह ऐसा क्यूं होता है क्योंकि वायूमें धूलकन भी मुशूद होती हैं जो सांस लेने पर ऑक्सीजन ही हमें जो हमारे अंदर के क्रिया कलाफ होते हैं वही सहाय करती हैं प्रसंख्या 14 है कि अगर दो मुंबत्यों को जलाकर अलग-अलग आकार के गिला से ढख देंगे तो कौन सी मुंबत्य ज्यादा देर तक चलेगी और क्यों तो इसमें लिखेंगे बच्चों कि ज जी यह पता है अगर अता हम छोटे गिलास को कम हवा उपस्तित होगी तो वह थोड़ी देर में मुंबत्य पूछ जाएगी बड़े गिलास के मुंबत्य छोटे गिलास के अपेच्चा अधिल देर तो चलेगी चुकी गेज देखिए आपर समझ लिए कॉंसर्प्ट क्या है आग को जलाने में ऑक्सीजन के साहयक है तीखै ऑ चब आप जानते हो कि किसी भी स्थान पर वायू उपस्तित होती है छोटे गिलास मैं छोटी थोड़ी वायू उपस्तित होगी और बड़े गिलास मैं इसस्यापेच्या धूँआप इससे ढक दोगे मुंबत्य को तो तो वायु ना उतनी देतario जलेगी फिर बुछ जाएगी और फिर इसमें आधिक देन तक क्यों जलेगी क्यों इसके पीच टेच लिखेंगे कि वायु मंड़ा से और ही तो क्या होगा यदि वायु मंड़ा से और होजुग समाप्त हो जाएगा और पीधि से जवजीवह स्वाव्त हो जाएगा देखिया जिस परकार हम पेड़ पोधे पर डिपेंड है ऑक्सीजन के लिए उसी परकार प्ते भी हम पर मिनीर बार है कारबन डाइकसाइड के लिए क्योंकि हम कारबन डाइकसाइड छोड़ते हैं उसी से पेड़ तो एक दूसरे पर निर्वार है हम लोग भी जी जो इसमें निर्वार है पेड़ पोदो पर और पोदो भी हम पर एक तरह से निर्वार है प्रसंक्या हो गया कंप्लेट तो धन्यवाद आप सपी का वीडियो देखने के लिए जए मार पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर क बच्चा इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद